आने जाने के लिए फ्लीट cab बुक करना एक आरामदायक विकल्प बन गया है। हमारे पास ओला, उबर, इनड्राइव cab और भी बहुत सारे विकल्प हैं। भारत में cab सुविधाएँ काफ़ी विकसित हो चुकी हैं। यह आपके निवास या कार्यालय से घर तक आरामदायक और परेशानी मुक्त यात्रा प्रदान करते हैं। लेकिन आपको अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने की ज़रूरत है। यहाँ पांच प्रमुख cab सुरक्षा युक्तियाँ दी गई है जो आपको खुद को सुरक्षित रखने और सुरक्षित यात्रा अनुभव को बढ़ावा देने में मदद करेंगी। एक, कार को मैच करें। हमेशा टैक्सी के नंबर प्लेट जांचें। जब आप cab बुक करेंगे तो आपको cab number, car का रंग, कार model और अन्य विवरण दिखाई देंगे। cab आने पर यदि आप देखते हैं कि विवरण ऐप पर दिए गए विवरणों से मेल नहीं खा रहा, तो ड्राइवर आपको बता सकता है कि ऐप में उल्लिखित कार मरम्मत के लिए गई है और दूसरी कार भी उसकी है। हालांकि यह सच हो सकता है। उस cab में यात्रा न करके दूसरी बुक करना सुरक्षित है। दो, Child Lock. यह अधिकांश कारों के दोनों पिछले दरवाज़ों के डोर फ्रेम पैनल में स्थित होता है। लॉक का नियंत्रण ड्राइवर के पास होता है। Child Lock बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित करने और उन्हें कार का दरवाज़ा खोलने से रोकने के लिए होते हैं। लॉक का नियंत्रण कार चालक के पास होता है। हम सब जानते हैं, लेकिन जब आप cab में यात्रा कर रहे हो तो आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि Child Lock निष्क्रिय है। सक्रिय होने पर पीछे के दरवाजे केवल बाहर से खोले जा सकते हैं और कोई अजनबी प्रवेश कर सकता है और आपका अपहरण करने का प्रयास कर सकता है। इसलिए जब आप cab की पिछली सीट पर बैठे तो सुनिश्चित करें कि Child Lock बंद है। तीन, मैप और रूट। जैसे ही ड्राइवर पिन सबमिट करता है, cab एक रूट दिखाती है, उसी मार्ग का अनुसरण करें। कुछ cab ड्राइवर आपको यह कहकर दूसरे रास्ते से ले जाते हैं कि यह छोटा है और भीड़भाड़ कम है या किराया कम लगेगा, लेकिन इसे कभी भी स्वीकार न करें और ड्राइवर को दिए गए रूट पर चलने के लिए कहें। अपरिचित मार्गों पर यात्रा करना सुरक्षित नहीं है क्योंकि वे सुनसान और खाली हो सकते हैं। इसके बजाय ड्राइवर से ऐप पर दिखाए गए रूट पर चलने का अनुरोध करें। चार, ड्राइवर की प्रोफाइल जांचें।
अपनी यात्रा शुरू करने से पहले हमेशा जांच लें कि ड्राइवर का नाम और फोटो आपकी cab के ड्राइवर से मेल खाती है या नहीं। यदि आपको संदेह है कि ऐप पर ड्राइवर की जानकारी आने वाले ड्राइवर से मेल नहीं खा रही है तो एक यात्री के रूप में आपको अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए ड्राइवर के लाइसेंस की जांच करने का अधिकार है। कुछ मामलों में ड्राइवर आपको बता सकता है कि ऐप में इस्तेमाल की गई तस्वीर पुरानी है या cab कंपनी ने कोई गलत तस्वीर अपलोड की है। इसलिए यदि आपको कोई संदेह हो या ड्राइवर पर थोड़ा सा भी संदेह हो तो cab में न बैठें। पाँच, सेफ्टी ऐप। अपने फ़ोन में हमेशा एक एक दो इंडिया ऐप इंस्टॉल रखें। यह विभिन्न संबंधित अधिकारियों को आपातकालीन अलर्ट भेजता है। इन प्राधिकरणों में पुलिस, अग्निशमन विभाग, चिकित्सा सेवाएं जैसे एम्बुलेंस आदि शामिल है। इसलिए आपके फ़ोन में यह ऐप ज़रूर होना चाहिए ताकि कोई समस्या होने पर आपसे संपर्क किया जा सके। लेकिन एक समस्या है। ISH team की चर्चा के अनुसार एक एक दो इंडिया ऐप उपयोगी है। बहुत से deaf भी cab बुक करने के लिए ओला, उबर आदि ऐप का इस्तेमाल करते हैं। यदि deaf किसी आपात स्थिति में फंस गए हैं और एक एक दो इंडिया से संपर्क करते हैं तो उनके लिए संवाद करना कठिन है। अब जब मैंने बिंदुओं को समझा दिया है तो मुझे उम्मीद है कि deaf संघ इस वीडियो में वॉइस ओवर और सबटाइटल के साथ स्थानीय एक एक दो इंडिया हेल्पलाइन अधिकारियों से संपर्क करेंगे और उन्हें सूचित करेंगे कि ऐप deaf के लिए सुगम्य नहीं है। उनसे समाधान के लिए पूछें, क्योंकि cab का उपयोग करने वाले deaf की सुरक्षा भी सुनिश्चित की जानी चाहिए। इसलिए deaf संघ स्थानीय अधिकारियों से संपर्क करना याद रखें। अब जब आप सुरक्षित cab सवारी के लिए पांच युक्तियां जानते हैं तो आपको सीट बेल्ट पहनकर अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करनी होगी। अपने फ़ोन पर गेम खेलने या इंस्टाग्राम पर सर्फिंग करने में व्यस्त न हो रहे। सुनिश्चित करें कि ड्राइवर दिए गए मार्ग पर गाड़ी चला रहा है। किसी भी आपात स्थिति के लिए अपने मोबाइल को पूरी तरह चार्ज रखें। जब आप cab बुक करते हैं तो अपनी सुरक्षा के लिए विवरण अपने परिवार, दोस्तों, ऑफिस कलीग आदि के साथ साझा करें। ये cab फ़ायदेमंद तो है, लेकिन कभी-कभी जोखिम भरी भी होती है, तो अपनी सुरक्षा के लिए पाँच पॉइंट याद रखें।